महराष्ट में ठाने जिने के भिमंडी कस्वे में रविवार की सुबह एक माकान का हिस्सा किरजाने से एक महिला की मौत होगी जबकि दो अन्निलोग गंभेर रोप से घायल हुए हैं ठाने नगर निगम छेत्रिय आपदा प्रबंधक कोष्ट यानि के आडीमसी के परमुख अविनाश सावंत ने बताया कि घटना सुबह करीब 6 वजे के वक्त हुई है जिसमें एक मंजिला माकान की बालकनी तूट कर बगल के माकान पर गिर गई उन्हें बताया कि इस घटना में बगल के माकान में रहने वाली गुलशन सगीर अनसारी की घटना अस्थल पर ही मौत हो गई जबकि दो अन्य लोग सगीर अनसारी और महताब अनसारी ये गंभीर रूप से घायल हुए है अधिकारी के अनसार सुचना मिलने पर दमकल कर्मी और RDMC का दल मौके पर पहुँच गया और उन्होंने राहत बचाओ कार्य शुरू कर दिया है शुप को पोस्ट मौटम के लिए सरकारी अस्पाताल भेच दिया गया है अधिकारी ने कहा है कि घायलों को सुरूआत में ही एक अस्थानीय अस्पाताल में भरती कराया गया था मगर बाद में उन्हें पहतर इलाज के लिए मुमबई ले जाया गया है उन्होंने ये भी बताया कि अस्थानिय पुलिस घटना की जाच कर रही है